शक्ति की भक्ति के पर्व नवरात्र को लेकर मां बिजासन धाम सलकनपुर में लाखों की तादाद में भक्त आ रहे हैं। ऐसे में मां बिजासन का ये धाम काफी सिद्ध और चमत्कारिक है। यहाँ आने वाला कोई भी भक्त खाली हाथ नहीं जाता। देखिए रिपोर्ट।
madhya pradesh बिजासन देवी धाम को आज कौन नहीं जानता। कई लोगों की कुलदेवी होने के साथ साथ देश विदेश में रहने वाले लोगों की आस्था का भी केंद्र है। लोग माता के इस पवित्र स्थान को सलकनपुर देवी धाम के नाम से भी जानते हैं। नर्मदा नदी के तट से महज 11 किलोमीटर दूर स्थित विंध्याचल पर्वत श्रृंखला के अंतिम छोर पर माता स्वयं प्रकट हुई थी। यह स्थान जमीन से 1000 फीट ऊंचाई पर है। भक्त कहते हैं कि माता ने पूरे मध्य प्रदेश की भलाई के लिए 1000 फीट की ऊंचाई पर अपना सिंहासन बनाया है। माता वहीं बैठकर दुनिया भर में फैले भक्तों की मनोकामना पूरी कर देती हैं। मंदिर तक पहुंचने के लिए तीन रास्ते हैं। पहला रास्ता, इस मंदिर पर पहुंचने के लिए भक्तों को 1400 सीढ़ियों का कठिन रास्ता पार करना पड़ता है। रास्ते में ही प्रसाद और फूलों की दुकान भी लगी रहती है। दूसरा रास्ता, मंदिर तक पहुंचने के लिए सरकार ने सड़क मार्ग भी बना दिया है। यहाँ खुद के वाहन से जाया जा सकता है, इसलिए पहाड़ को काटकर तीन किलोमीटर लंबा घुमावदार रास्ता बनाया गया है। तीसरा रास्ता, पहाड़ी पर चढ़ाई के लिए तीसरा रास्ता रोपवे है। यह स्थान भी सीढ़ियों के पास ही है। जो लोग सीढ़ी से नहीं जा सकते उनके लिए रोपवे सुलभ साधन है। उड़न खटोले पर बैठते ही आठ से दस मिनट में माता के दरबार में पहुंचा जा सकता है। इस बार 24 घंटे में 21 घंटे तक श्रद्धालु सलकनपुर देवी धाम में विजयासन देवी के दर्शन कर सकेंगे। श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए प्रशासन ने सलकनपुर से नसरुल्लागंज, बुदनी और भोपाल मार्ग पर अगले 12 दिनों के लिए भारी वाहनों के आवागमन को पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया है। अब इन सड़कों पर 21 अक्टूबर तक रेत के डंपरों, ट्रकों और भारी वाहनों के आवागमन पर रोक होगी। Bureau report, MP news, Sehore.